दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने जाना कि energy क्या होता है, energy के कितने टाइप होते हैं, जिसमें से हमने पहले टाइप potential energy के बारे में डिस्कस कर लिया है। इस वीडियो में हम दूसरे टाइप kinetic energy के बारे में डिस्कस करेंगे कि kinetic energy क्या होता है। दोस्तों, kinetic energy की अगर हम बात करें तो kinetic energy को आप सिंपल लैंग्वेज में समझ सकते हैं कि kinetic energy वो ऊर्जा है जो कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन में है तभी वो ऊर्जा अप्लाई होगी, या कह सकते हैं कि कोई भी वस्तु अगर मोशन कर रहा है तो वो ऊर्जा उसी समय उत्पन्न होगी। हमने पढ़ा पहले टाइप में potential energy के बारे में कि potential energy है जो कि वो ऊर्जा होती है जो स्थिर अवस्था में पाई जाती है। मतलब अगर कोई भी वस्तु स्थिर अवस्था में है तो potential energy है जो कि उसमें होगा। लेकिन अगर वही potential energy या अगर वही वस्तु स्थिर अवस्था में से छोड़कर अगर मोशन में आ जाती है, मोशन में होती है, तो उस अवस्था में अब वहाँ potential energy नहीं रहेगा, वो kinetic energy हो जाएगा। अगर हम आपसे ये पूछें कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है तो उस, उसके अंदर कौन सी ऊर्जा होगी, तो आपका जवाब होगा कि उसके अंदर है जो कि kinetic energy होगा, गतिज ऊर्जा होगी। अगर हम आपसे सवाल करें कि कोई ऑब्जेक्ट अगर स्थिर अवस्था में है तो उसके अंदर कौन सी ऊर्जा होगी, तो उसके अंदर है जो कि potential energy होगा। The ability to do work due to motion in an object is called kinetic energy. जब कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन करता है तो उसी मोशन करते समय ये kinetic energy जनरेट होता है। इसको हम डिनोट करते हैं के ई से। और kinetic energy की अगर फार्मूले की बात की जाए तो kinetic energy equal to होता है हाफ एम वी स्क्वायर, जहाँ पे एम है जो कि मास होता है उस वस्तु का, और velocity v equal to velocity होता है, और के ई जो कि kinetic energy इसका फुल नेम है। अगर हम बात करें kinetic energy की एसआई यूनिट की, तो एसआई यूनिट इक्वल टू होता है इसका जूल, और क्वांटिटी ये स्केलर क्वांटिटी होती है kinetic energy. और डायमेंशन यूनिट की बात की जाए तो M one L two T minus two है जो कि इसका डायमेंशन यूनिट होता है। देखिए यहाँ पे हमने कुछ उदाहरण लिए हैं जिससे हम आपको और स्पष्ट तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे कि kinetic energy होता क्या है। यहाँ पे पहला उदाहरण हमने लिया है तैरता हुआ नाव। तैरता हुआ नाव, इस उदाहरण को थोड़ा ध्यान से सोचिए और बताइए कि तैरता हुआ नाव क्या स्थिर अवस्था में है या एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा है। तैरता हुआ नाव, आप अगर ध्यान सोचेंगे तो ये तैरता हुआ नाव एक जगह से दूसरी जगह है जो कि मूव कर रहा है। तो जब मूव कर रहा है तो उसके बीच कौन सी ऊर्जा लगेगी? गतिज ऊर्जा, kinetic energy लगेगा। चलते हुए पंखे, पंखा चल रहा है। इससे पहले की वीडियो में हमने आपको बताया था potential energy के बारे में, जिसमें हमने इस उदाहरण को भी लिया था, लेकिन उस समय पंखा रुका हुआ था। तो जब पंखा रुका हुआ था तो उसके अंदर potential energy था, लेकिन अब वही पंखा चलने लगा। तो जब पंखा चलने लगा तो उसके अंदर है जो कि kinetic energy आ गया। चलता हुआ गाड़ी, ये भी उदाहरण हमने potential energy में लिया था, जिसमें एक व्यक्ति जो कि कार में बैठा हुआ है और कार है जो कि रुकी हुई है, लेकिन इसमें वो गाड़ी है जो कि चल रही है। तो क्या वही वस्तु स्थिर अवस्था में थी तो potential energy था, लेकिन अब ये गाड़ी चलने लगी तो क्या हो गया, kinetic energy हो गया। तो आई होप आपको potential energy और kinetic energy के बीच का अंतर समझ में आ चुका होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ उस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं Next Video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।